हलो गाईज हमने घर पर दूद की छाली से बनाए घीव की रेश्पी लेकर आए हैं हमने 10-12 दिन के दूद के छाली को फ्रीजर में जमा कर दिये हैं चलिये दिखाते हैं देखिए हमने दो कटोरी में दूत के छाली को जमा कर दिये अब एक गमले में इसको ट्रास्फर कर देंगे और एक मतनी के मदद से इसको मतनेंगे देखिए एक ये मतनी है इसी के मदद से हम और इसको तब तक मतनेंगे जब तक इसमें से मखण उपर न आ जाए देखिए मतने के बाद सारे मक्खन उपर आ गए हैं अब इसमें हम पानी डालेंगे पानी डालने के बाद सारे मक्खन को हम कठा कर लेंगे उसके बाद एक बावल में साफ पानी लेंगे और इसको अच्छे से धो लेंगे ताकि इसका मठा निकल जाए देखिए हमने अच्छे से धो लिये हैं इसका मठा निकल गया है अब गैस पर इसको एक गमले में डाल देंगे और इसको पकाएंगे अब इसको चलाती हुए घीव बना लेंगे देखिए अब इसमें से घीव तयार हो रहा है अभी फ्रेस घीव नहीं बना है देखिए दूसरा इस्टेप में घीव रेटी हो गया है अब इसको दूसरे बॉल में चान लेंगे हमने सारे घीव को चन्नी के मदद से चान लेंगे देखिए मेरा गीव कितना फ्रेस और सुनारा कलर आया है गाइस मेरे वीडियो आपको पसंद आये तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिएगा टैंक्यू गाइस